जो आएंगे शायद भारी पढ़ेंगे वो होनी पाया बहुत पिटके हैं बहुत अच्छी तरह से हडिया और दिया तुरवा के भाग गये वो तो चाइना भाग गया जो चाइना तुट्स क्लैश्ट नियर इस्टुटिड बॉर्डर लास्टी और कहा यह जा रहा है कि दोनो इंडियन सोल्जर्स जो हैं वो कहीं बैड़ के पकोड़े खा रहे हैं या फिर वो महां मुझूद ही नहीं है लेकिन ऐसा हुआ नहीं और बहुत जबदस तरीके से इंडियन फोर्स ने ना सरिफ ये के चाइनियन फोर्स को रोका बलके जो बबत्थर बाजियोंगे क्योंकि इस वक्त इंडियन सोल्जर्स मौझूद नहीं हैं और तो हम इसके उपर बड़ी असानी से काबू पालेंगे लेकिन ऐसा हो नहीं सका और चाइना के जो लोग थे जो सोल्जर्स थे उनको बाहराल एक तरह से टफ टाइम दिया इंडियन फोर्स ने हमें ये नियू जो भी प्रॉबलम है उसको सॉल्फ करें लेकिन ऐसा होता हुआ लग नहीं रहा चाइना को पता कि पीपी में उनसे आगे निकल जाएंगे जीडीपी बिनके ने आगे निकल जाएंगे यहां हालत कि चाइना की ऐलाइन आज कर पर्सू बेंकरप्सी डिक्लेर करने वाली है तो चैना को जटके लग यहां पर जटके लग रहे हैं और यहां पर जीरो कोवड की पॉल्सी उने रिट्राक्ट पर नहीं पट रही है तो आप जानते कि सो से जड़ा इंवर्स्टियों में प्रॉल्म थी हर शेयर में प्रोटेस्ट हुए अब जीरो कोवड पॉल्सी रिट्राट की तो पहले कोवड था ही ना फिर तो मिलिए मिलियन अब चाहिना के बोखला है तो अब चाहिना के बोखला हुआ हो तो है इक रावी हालाद खालत कराव हैं और मैंको यह बताओ अशाथ लड़ने की प्रेक्टिस कर रहा हूं और आप साथ चाहिना में देखें इंडियन ओशन में एक्रसाइज़ें देखें अब हाई आई तो यह चाहिना कहीं नगे वो खला हुआ और एक्कनामिक आउट्टुक उसका दिन बर नीचे जा रहा हुआ है और इकनामिक इहालत कराब हो रही है अब वह चाहता कि इंडिया में भी एक दो फ्लैश्वोइट बनाएं ताकि इंडिया के इंडिया इतनी तर्की ना करपा इतना आगे ना जा पाए क्योंकि इंडिया को आप हत्यार और मैन पावर पे तो हला नहीं सकते तो आप कहीं न कहीं आप कहतों कि बड़ी एकनौमी आप वो भी टूट रहे हो अगर एकनौमी आप इंडिया आप से बड़ी कहीं बन जा है तो आपके पास तो मूह दखाने कुछ नहीं बचेगा और आपकी बार क्या हुआ श्रीजिंग पिंग के बंदे भाग गए अगर देखी गलवान में तो पकी ख़बर होगी न कि रहा बाची 120 लोग मरे थे मैं अब भी 135 का नंबर कहता हूं पर को 111, 120, 135 यहीं नंबर चल रहा है मेरा नंबर 135 है बट मैं चल लिए कड़ा थी चाइना उसलिए वो इजद बचाके भागे है हडियत तोड़ाएं और इजद बचाके भागे चीने बट हमें यह समझ आता है कि चाइना पर कोई बरोसा नहीं कर सकता तो यह कोई आइसलेट इंसलेंट नहीं है हमाजी के कोई ऐसा नहीं कि अचालक हो गया यह पूरा प्रोग्राम था पूरी साजिश्टी पूरी तैयारी थी यह तो अच्छा हुआ कि हमने इसको विफल कर दिया हमारी सेना नहीं को मूतोड जवाब दे दिया और और मैं पो डिरेक्ट बता हूँ वेर इवन प्रपेट फ्रेंट और अगर पुश कमस्ट शाओ और ओर हम कुई अमन के आशा के गोल गप्र नहीं है ते लॉली प्नी बहल लेकर नहीं बैठ है यह उपला कुई श्रेंब्स, और उससे पहले पी इस उसे पहले बीकुट करनें इसको तो यह तो यह तोर ऑंगों बड़ गर करें और यह तो कि खुल के बता के दिखा कर रहा है चैना पे व rasp Keav को भरोसा नहीं करता चैना पे Taiwan बरोसा नहीं पिरूञता है यह सब समождती है अपने भाइ-बंदू है तो जब वह देंते तो जब वह नगा नहीं पर भरोसा की सम कि अब क्या बोलेगा लोगों को अपनी इसत बचाने के लोगों को कही ना कहीं तो एक देखिए आपको प्रॉब्लम को अपने कंट्री से बहाने जाना है अब बहार ऐसे लिगा सकते हो कि जी इंडिया के साथ लड़ाई जी वो अमेरिका आ गया जी वो कह रहे यह कर रहे हो का द्यान बठकाने के लिए कुछ ना कुछ करोगे तब हैं चाइना टूप्स क्लैश नियर डिस्टुटिट बार्डर लास्टी और कहा यह जा रहे है कि दोनों तरफ से यह बात बताई गई है कि यह यह हुआ है तो मामला है इस वक्त आप इसको कैसे देख रहे हैं कि अच चाइना के प्रेजड़नट शीय भी रीसेंट साओधी रेविया गया तो वहां पे भी भारत जो है उनके जज़बात मज्रू हुए उसके बाद अब यह बार्डर पे लाइन अफ एक्ट्रूर नूचल प्रदेश के अंदर जो हुआ वाक्या यह 9 दिसंबर का वाक्या है औ एक तो वो सिरफ ना सिरफ इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं बलके वहां पे बताना चाहूँगा कि इजलास जारी है वहां पे समली का सर्दियों वाला उसमें हैदराबाद से अस्दूत इन वैसी साफ ने आवाज उठाई है कि हमें देर से क्यों बताया गया है यह वहां प सिर्फ जखमी होने तक अभी तक किसी का जनी नुपसान जो है उसके बारे में अभी तक नहीं पता चला तो तौंक सेक्टर में यह सारा सिलसला हुआ है और देखा जाए अगर तो इतनी गयर मामूली बात नहीं है 3800 किलो मीटर का जो है बार्डर है दोनों केंट्रीज के सा हुआ है